हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं यहाँ पर एक नए नोटिफिकेशन के बारे में बात करने वाली हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है ये हमारे पास आया है पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से और इन्होंने ये नोटिफिकेशन दिया है एसओ रिक्रूटमेंट के लिए। पंजाब नेशनल बैंक एक ऐसा बैंक रहा है जो हर साल हर ईयर आपको वैकेंसीज देता है, चाहे वो क्लर्क, क्लर्क की हो, पीओ की हो या फिर हमारी इसकी एसओ की हो। इसमें कभी भी इसकी वैकेंसीज में कोई भी कमी नहीं आई है या इसने कोई भी ईयर ऐसा नहीं है जिसमें स्किप किया हो कि नहीं pnb ने वैकेंसीज नहीं दी, और बहुत अच्छी नंबर ऑफ वैकेंसीज देता है। तो अब हम बात करने वाले हैं कि जो वैकेंसी आई है वो आई है हमारी किसके लिए, मैनेजर्स के लिए, risk manager, credit manager, treasury manager. अब क्या है, जो रिस्क मैनेजर है उसमें आई है 40 वैकेंसीज और इसका जो पे स्केल हमारे स्टार्ट होने वाला है वो होने वाला है 48,170, 49,910 से होने वाला है। That means आपका जो पे स्केल बनेगा वो आपका बनने वाला है 50,000 से ऊपर बनेगा, मतलब आपका बेसिक पे जो बनेगा वो 50 के से ऊपर बनने वाला है। क्रेडिट मैनेजर की टोटल कितनी वैकेंसीज है हमारे पास, 100 वैकेंसीज है। इसका पे स्केल सेम ही है, लेकिन जो हमारा सीनियर मैनेजर है और ट्रेजरी में है उसकी वैकेंसीज कम है, सिर्फ 5 है, लेकिन इसका पे स्केल भी बहुत ज्यादा है। तो जो भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इस क्वालिफिकेशन के लिए एलिजिबल है, मतलब जो क्राइटेरिया फॉलो करते हैं, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं और बहुत अच्छी वैकेंसी है, बहुत अच्छी जॉब होती है ये। अब मैं बात करती हूँ कि जो फी है वो तो आप सबको पता है, आईबीपीएस ने ये फॉर्म निकाला है, तो आईबीपीएस का जो चार्जेस होता है जनरल कैंडिडेट्स के लिए 850 होता है, प्लस जीएसटी एप्लीकेबल होता है एंड 50 रुपीज होता है for ST, SC, PWD candidates के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो मैनेजर्स हैं, रिस्क मैनेजर, क्रेडिट मैनेजर और सीनियर मैनेजर जो है कि ट्रेजरी है, उसमें एज क्राइटेरिया क्या, क्या है। तो एज क्राइटेरिया हमारा है मिनिमम 25 इयर्स, मतलब आपको 25 इयर्स का होना चाहिए कम से कम। और जो क्राइटेरिया कैलकुलेट होगा I think वो अप्रैल या मई बेसिस पे कैलकुलेट करेंगे, और क्योंकि ये तभी कैलकुलेट करते हैं जिस मंथ में हम फॉर्म भर रहे होते हैं, उसी टाइम पे ये अपना एज क्राइटेरिया कैलकुलेट करते हैं। सेकेंड जो मैनेजर, क्रेडिट मैनेजर है उनके लिए भी 25, 35 मैक्सिमम है। तीनों के लिए जो एज है वो सेम है, बस जो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा वो 30 इयर्स मिलेगा ओबीसी के लिए और एसटी एससी के लिए मिलेगा 5 इयर्स। उसके बाद हम बात करते हैं जो वैकेंसीज का डिटेल्ड है कि वो कैसे, जैसे हमने देखा कि रिस्क मैनेजर के लिए यहाँ पर 40 वैकेंसीज हैं, जिसमें से एससी कैंडिडेट के लिए 3 है, एसटी कैंडिडेट के लिए 3, एससी के लिए 6 है, एसटी के लिए 3 है, ओबीसी 1, 11, ईडब्ल्यूएस 4 एंड अनरिजर्व 16 है।
फिर जो हमारी क्रेडिट मैनेजर्स के लिए है, जिसमें सबसे ज्यादा वैकेंसीज दी गई है, क्रेडिट मैनेजर्स के लिए टोटल 100 वैकेंसी है। एससी के लिए 16 है, एसटी के लिए 8 है, 26 for OBC, 10 for EWS candidate and 40 for unreserved candidate. 5 हमारी आई है सीनियर मैनेजर के लिए, और सीनियर मैनेजर के में एससी कैंडिडेट्स के लिए 0 वैकेंसी है, एसटी के लिए 1 है और ओबीसी के लिए भी 1 है, ईडब्ल्यूएस 0, अनरिजर्व 3। अब जब भी ऐसी वैकेंसीज आती हैं जहां पर हमको जीरो जीरो वैकेंसीज हैं, वो कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, वो अपनी कैटेगरी से ना जाके अनरिजर्व से कैटेगरी से आराम से फॉर्म भर सकते हैं और एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि सबसे पहले इनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मांगा है, आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, मास्टर डिग्री इन मैथ्स होना चाहिए, statistics, economics, PRM, DTIRM, MBA in finance. मतलब सीधा सीधा है कि यदि आपके पास आपको रिस्क मैनेजर का फॉर्म भरना है तो आपके पास एक तो क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए और मास्टर डिग्री होना चाहिए, किसमें, मैथ्स में होना चाहिए, स्टैटिक्स में होना चाहिए और इकोनॉमिक्स में होना चाहिए। सेकंड चीज, यदि आपके पास ये डिग्रीज नहीं है तो आपका होना चाहिए एमबीए इन फाइनेंस और पीजीडीएम इन फाइनेंस होना चाहिए और 1 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। मतलब graduation plus MBA, graduation plus masters या फिर ग्रेजुएशन प्लस सीए। तो मतलब जो सीए करते हैं वो ग्रेजुएशन तो अपना साइड में कर ही लेते हैं, तो सीए भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। प्लस जो आपका 1 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है, ये 1 ईयर का एक्सपीरियंस आपका मांगा है कि आपने किसी भी प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर में एक साल के लिए काम किया है, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब क्या दिया है, मैनेजर क्रेडिट। अब इसमें मांगा है इनका जो है सीए मांगा है, आईसीडब्ल्यूए मांगा है, एमबीए इन फाइनेंस। ये जो एमबीए है ये भी एमबीए इन फाइनेंस है, मतलब एमबीए इन एचआर और एमबीए इन मार्केटिंग नहीं चलेगा, या फिर किसी का जिनका भी डुअल स्पेशलाइजेशन होता है, क्योंकि आजकल एमबीए डुअल स्पेशलाइजेशन बहुत ज्यादा होता है, उनका मेजर फाइनेंस होना चाहिए, माइनर आपका एचआर और, अ, मार्केटिंग चल जाएगा। सेम जब हम क्रेडिट मैनेजर के लिए देखते हैं, सॉरी सीनियर मैनेजर के लिए देखते हैं, सीनियर मैनेजर जो हमारा है वो ट्रेजरी वाला है, तो ट्रेजरी वाले में आपका सीए होना चाहिए, पीजीडीएम मतलब आपका एमबीए इन फाइनेंस होना चाहिए, प्लस 3 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस। यहाँ पर ये डिफर करेगा, मतलब जो बच्चे ऐसे हैं कि जो अपना एमबीए करके प्राइवेट सेक्टर बैंक में चले जाते हैं कैंपस के थ्रू, और अब वो किसी एक गवर्नमेंट बैंक में आना चाहते हैं और अच्छी पोजीशन पे आना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है पंजाब नेशनल बैंक जो कि लेकर आई है। एज अ specialist officer की पोस्ट आपको मिलेगी यहाँ पर।
अब हम बात कर लेते हैं कि इनका जो क्राइटेरिया रहेगा क्या रहेगा। सबसे पहले रहेगा ऑनलाइन रिटन टेस्ट रहेगा, personal interview and final merit बनेगा। एक ही एग्जाम है। सबसे अच्छी बात जो है कि एक ही एग्जाम है, बहुत सारा एग्जाम नहीं है। और दूसरा, जब हम एग्जाम पैटर्न भी बात करते हैं तो एग्जाम पैटर्न में क्या दिया है, रीजनिंग है, इंग्लिश है और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है। रीजनिंग कितने मार्क्स का है आपका? रीजनिंग आना है 40, number of question 40, maximum marks 40 and 25। यदि इन्होंने ऐसे दिया है ना कि 25 मिनट्स मीन्स टाइम कम दिया है, लोग वैसे भी कम अटेम्प्ट कर पाएंगे। सेकंड हम इंग्लिश पे चलते हैं। English again 40 marks, 40 minutes, sorry 40 marks, 40 question and 25 minutes. मतलब तीनों सेक्शन जो आपके प्री में आते हैं, बेसिकली बैंक का जब आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो जो प्री में सेक्शंस आते हैं और इक्वल टाइम है, इक्वल नंबर ऑफ क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका है प्रोफेशनल नॉलेज, जिसमें आपको आएंगे 50 क्वेश्चन आएंगे जो कि 100 मार्क्स के होंगे और आपको 45 मिनट्स मिलेंगे। ये जो आपका आएगा ना फाइनेंस से रिलेटेड नॉलेज आएगा कि जो भी जैसे फाइनेंस के जो सब्जेक्ट होते हैं, ऑपरेशनल मैनेजमेंट होता है जिसमें कि हमारा ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर से भी कुछ क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं ना उससे क्वेश्चंस आते हैं और फाइनेंस में अकाउंट से क्वेश्चन आएंगे। ये सारे आपको प्रोफेशनल नॉलेज में आएंगे जो कि आपको कवर होना। इसके लिए मैं बहुत अच्छे से आपको गाइड करूंगी कि कैसे करना है आपको। इसमें दूसरी चीज जो दी है कि जो 25 इंटरव्यू है वो हमारा 25 मार्क्स का होगा, तो 45% आपको उसमें क्वालिफाई करना है, means 11.25 for SC ST candidates and 50% that is for others, so it is 12.5 आपको करना पड़ेगा। अब आपको इसकी एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है या आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी ये मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले यदि आप बैंक की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपने बैंक की प्रिपरेशन के साथ साथ एमबीए भी किया हुआ है, बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं एमबीए कर किया हुआ है, और कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्होंने पहले प्रिपरेशन करी होगी, उसके बाद एमबीए किया होगा, जब सिलेक्ट एमबीए करने के बाद फिर वो प्राइवेट सेक्टर बैंक में चले गए, तो डेफिनेटली उनके पास क्वालिफाई मतलब एक्सपीरियंस है। और यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो इस फॉर्म को जरूर फिल करिए और इस एग्जाम को दीजिए, बहुत आराम से आपका ये पेपर निकलेगा। क्योंकि जो है ना जीए नहीं आना, जीए बहुत वास्ट होता है, उसको पढ़ना बहुत टफ होता है किसी भी पेपर को इतने कम टाइम में। अब बात करते हैं कि एग्जाम डेट क्या है। तो जो हमारा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ओपनिंग रजिस्ट्रेशन है वो हमारे 22/4 से ऑलरेडी चालू हो चुके हैं। Closing date for online registration जो हमारी हो रही है वो है 7/5/2022 को, और एग्जाम हमारा होने वाला है 12/6/2022 को। मतलब आपके पास अभी भी पूरा पूरा एक से डेढ़ महीने का टाइम है जिसमें आप इजीली पढ़ सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं। क्योंकि जिस भी बच्चे ने कहीं ना कहीं यदि किसी एग्जाम की प्रिपरेशन करी है तो उनको मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश तो आता ही है।
और प्रोफेशनल नॉलेज आपका होगा ही, क्योंकि आपने एमबीए किया है और एमबीए नहीं किया और आपने सीए भी किया है, मतलब सीए एग्जाम भी ऐसा कोई इजी एग्जाम तो नहीं, इसको भी आपने क्वालिफाई किया होगा, मतलब पेपर्स दिए होंगे तब जाके आप सीए बने हो। दैट मीन्स आपके पास प्रोफेशनल नॉलेज है। एमबीए में भी आपने बहुत सारी प्रेजेंटेशंस दी होंगी, बहुत कुछ काम किया होगा, आपने प्रोजेक्ट्स बनाए होंगे, मतलब आपने एमबीए भी पढ़ा हुआ है। अब मैथ्स, यदि मतलब आपका जो प्रोफेशनल नॉलेज बहुत स्ट्रांग है तो आप पेपर को दीजिए और मैथ्स रीजनिंग तो आप कर ही लोगे। और मैं आपको इसमें कैसे गाइड करूंगी सारे पेपर्स के लिए, जैसे मैं गाइड कर रही हूँ कि कैसे आपको मैथ्स रीजनिंग और इंग्लिश को इम्प्रूव करना है अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए, क्योंकि देखिए ये अप्रैल मंथ है और आपके एग्जाम्स आने चालू हो गए, मतलब वैकेंसीज आ गई हैं, pnb ने वैकेंसीज दे दी हैं, आरआरबी की वैकेंसीज कभी भी आ सकती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफ मतलब इंफॉर्मेशन है आपके लिए कि मैं जो भी मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बात, बात करी है कि मैं इंटरव्यू सेशन लेके आने वाली हूँ, बहुत ही जल्द वो आपको इंटरव्यू सेशन मिलने वाले हैं और मैं आपको टू थ्री लाइव इंटरव्यूज दिखाने वाली हूँ कि किन बच्चों ने कैसे प्रिपरेशन करी और वो आज कहाँ पर हैं। Thank you very much.